मंगलवार को मोदी सरकार ने अपने तीसरे कार्यकाल का पहला बजट पेश कर दिया है और बजट पेश होने के अगले दिन ही यानी कि आज बुधवार को राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा दिल्ली दौरे पर जा रहे हैं। अब भजनलाल का ये दिल्ली दौरा राजस्थान की सियासत के लिए बेहद अहम माना जा रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि कयास ये लगाए जा रहे हैं कि मुख्यमंत्री के इस दौरे के बाद राजस्थान में बड़ी सियासी उठापटक हो सकती है। वो कैसे, आज वीडियो में बात इसी पर। तो देखिए, पहले तो आपको ये बता दें कि मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा का दोपहर डेढ़ बजे के आसपास के करीब दिल्ली जाने का कार्यक्रम प्रस्तावित है और जहां वे लोकसभा और केंद्रीय मंत्रियों और इसके साथ ही पार्टी नेताओं के साथ मुलाकात करेंगे। अब ये मुलाकात राजस्थान के लिए इतनी अहम क्यों है? देखिए, ये तो आप सभी जानते हैं कि इस वक्त प्रदेश में सियासी गलियारों में दो मुद्दों पर सबसे ज्यादा बात हो रही है। पहला मुद्दा राजस्थान के कृषि मंत्री डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा के इस्तीफे का, तो वहीं दूसरा बड़ा मुद्दा भजनलाल मंत्रिमंडल में बड़े फेरबदल का। तो चलिए सबसे पहले बात डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा के इस्तीफे मामले पर, जो कि अभी तक भी सुलझ नहीं पाया है। यानी कि मामले पर सस्पेंस अभी भी बरकरार है कि आखिर फैसला क्या होगा। किरोड़ी लाल मीणा ने अपनी मंत्री पद से इस्तीफा देने के बारे में 4 जुलाई को सार्वजनिक घोषणा की थी। हालांकि इस्तीफा तो वो इससे पहले ही दे चुके थे और आप देखिए कि इस्तीफा दिए जाने की घोषणा को आज तकरीबन 20 दिन बीत चुके हैं, मगर अभी तक मामला ज्यों का त्यों बना हुआ है। एक तरफ मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा है जो कि किरोड़ी लाल मीणा का इस्तीफा स्वीकार करने को तैयार नहीं है और दूसरी ओर खुद किरोड़ी लाल जो कि अब किसी भी सूरत में अपना इस्तीफा वापस लेने को रेडी नहीं है। अब पेंच यही फंसा हुआ है, जयपुर से लेकर दिल्ली तक कश्मकश जारी है। विपक्ष पक्ष पर हमलावर है और किरोड़ी लाल मीणा के समर्थक लगातार मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के नाम पत्र लिख रहे हैं और मांग कर रहे हैं कि उनका इस्तीफा नामंजूर कर दिया जाए। इस्तीफे की घोषणा के बाद किरोड़ी लाल मीणा को दिल्ली भी तलब किया गया था, जहां उन्होंने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ मुलाकात की थी, जिसके बाद खबर थी कि किरोड़ी लाल मीणा को कुछ ऑफर किया गया मगर वो उससे सहमत नहीं। किरोड़ी के बाद अब पार्टी के अध्यक्ष सीपी जोशी दिल्ली गए थे और अमित शाह के साथ उन्होंने मुलाकात की और चर्चाएं है कि उन्होंने भी शाह को किरोड़ी के इस्तीफे से रिलेटेड फीडबैक सौंपा है। वहीं अब आज मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा दिल्ली जाने वाले हैं और माना ये जा रहा है कि आज वो किरोड़ी लाल मीणा के इस्तीफे पर हाईकमान का फरमान ला सकते हैं, यानी कि सीएम के इस दौरे के बाद किरोड़ी लाल मीणा के इस्तीफा चैप्टर पर पूर्ण विराम लग सकता है, यानी कि बड़ा फैसला हो सकता है।
अब फैसला क्या होगा, क्या ये इस्तीफा मंजूर होगा या फिर नहीं, या फिर किरोड़ी लाल मीणा के हिस्से कोई दूसरी बड़ी जिम्मेदारी आ सकती है, ये जरा हम वक्त पर छोड़ देते हैं। और चलिए अब बात मंत्रिमंडल फेरबदल की। चर्चा है कि राजस्थान में मंत्रिमंडल में बड़े बदलाव हो सकते हैं। सियासी सूत्रों की मानी जाए तो मंत्रिमंडल में ये बदलाव मंत्रियों के परफॉर्मेंस के आधार पर हो सकते हैं। इसी के आधार पर वर्तमान मंत्रियों के कार्यक्रम का नवीनीकरण होगा और उनकी परफॉर्मेंस ये तय करेगी कि उनकी पारी जारी रहेगी या फिर नहीं। जानकारी के मुताबिक इसे लेकर दिल्ली में पार्टी हाईकमान के पास bjp के मंत्रिमंडल के सदस्यों की परफॉर्मेंस रिपोर्ट भी गई हुई है, जहां पर उसकी समीक्षा की जा रही है। कयास ये भी है कि वर्तमान मंत्रिमंडल में चार से पांच ऐसे मंत्री हैं जिनके परफॉर्मेंस को लेकर बदलाव की संभावना है और उनकी जगह नए विधायकों को मंत्रिमंडल में जगह मिल सकती है। खैर, अब भजनलाल के दिल्ली दौरे के बाद इस मामले पर भी तस्वीर स्पष्ट हो सकती है। Bureau report, Punjab Kesari, Rajasthan.